जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी का आप ही के YouTube channel iPaper Classes में। तो सभी बच्चे का इस ध्यान से सुनिए, आप सभी के लिए महत्वपूर्ण अपडेट मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं। किसके रिगार्डिंग बच्चों? आप सभी का आज है तीन फरवरी। तो जो भी बच्चों आप सभी के, हालांकि तीन फरवरी का तो बच्चों एडजस्टमेंट हो चुका है आयोग की तरफ से, उनका बच्चों टाइम टेबल में जो भी चेंज हुआ है ना, वो आप सभी का बच्चों वहाँ पर हो चुका है। जो बच्चे वहाँ पर मौजूद होंगे उन्हें पता चल गया होगा, उनका सभी का एग्जामिनेशन आधे आधे एक एक घंटे लेट हुआ है। अब जिनका भी एग्जामिनेशन बच्चों चार फरवरी को और पाँच फरवरी को आप सभी का जो रीशेड्यूल आया है, जो भी एग्जाम बच्चों आप सभी के कैंसिल हुए हैं, जिनका भी एग्जाम आप सभी का पाँच फरवरी को होना है, उनका बच्चों आप सभी का टाइमिंग जो है ना वो चेंज जो हुई है वो आप सभी की आ चुकी है। ठीक है, टाइम में क्या, टाइमिंग में बच्चों क्या चेंज हुआ है, आप सभी का कब से होने वाला एग्जामिनेशन, पहली शिफ्ट का, सेकंड शिफ्ट का, थर्ड शिफ्ट का, तीनों शिफ्ट का जो आप सभी का टाइमिंग बच्चों होने वाली है वो क्या होने वाली है, वो सारे कुछ मैं आप सभी को अच्छे तरीके से बताने वाला हूँ। नमस्कार, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय हिंद, जय भारत, जय Shri Ram. I hope so बच्चों सब कुछ अच्छा है, लेकिन अच्छा हो नहीं रहा है बच्चों, ठीक है ना। परेशान तो बच्चों हम भी हैं और हमें भी बहुत गलत लग रहा है, क्योंकि काफ़ी बच्चे दोस्तों अपने घर से बहुत बहुत दूर हैं, ठीक है। और आप सभी का बच्चों एग्जामिनेशन में ऐसी कंडीशंस बनना ये बच्चों अच्छा नहीं होता है, आयोग की तरफ से गलत है बच्चों, ठीक है ना। बात कर लेते हैं आप सभी के बच्चों जो भी टाइम शेड्यूल्स चेंज हुए हैं। सबसे पहले बच्चों आप सभी देख लेना, ये आप सभी का लाइव एग्जाम डेट है बच्चों तीन और चार फरवरी वाली। मैं थोड़ा सा और जूम कर देता हूँ ताकि आपको दिख जाए। ये तो बच्चों आप सभी का जो भी ये जो एग्जाम शेड्यूल है ना बच्चों, ये आप सभी का एक बच्चे ने सेंड किया है उनकी वॉल पर, जैसे बच्चों एग्जाम सेंटर होते हैं ना, तो उनकी वॉल पर लगा हुआ था ये सेंटर की वॉल पर, ठीक है। तो ये बच्चों आप सभी को पता चल जाएगा लाइव एग्जाम डेट तीन और चार फरवरी वालों का तो यहाँ पर आप सभी को है ही है, प्लस में जो आप सभी का रिजर्व डे है पाँच फरवरी का, वो भी आप सभी का बच्चों जारी हो चुका है। टाइमिंग के बारे में मैं आपको बता दूं, जरा ध्यान से सुनिए। अब एक चीज बच्चों आपको खासकर करनी है, जिनका भी एग्जाम कल है या परसों है, आप सभी एक बार बच्चों अपनी जो आईडी है ना, ठीक है, इसके बच्चों इस वीडियो के नीचे आपको एक लिंक मिलेगा इंडियन नेवी इंसीटी का ऑफिशियल साइट का, वहां पर आपको रजिस्टर करना है और आप सभी को चेक करना है कि आप सभी का एग्जाम सेंटर तो चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। सभी बच्चे जरूर से ये काम कर लेना, आप सभी चेक कर लेना चार और पाँच वाले कि उनका एग्जाम सेंटर तो चेंज नहीं हुआ है। अगर नहीं हुआ है तो अच्छी बात है, अगर हो गया है तो आप सभी को वो निकलवा लेना है, ठीक है। और बाकी जो भी बच्चे घर से निकल चुके हैं कल के लिए, तो बच्चों टेंशन लेने की, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अपने एग्जाम सेंटर पर जाओ और वहाँ पर बच्चों आप जाने के बाद जैसे भी जहाँ भी स्टे करते हैं आप सभी, तो एक बार बच्चों अपनी साइट को चेक कर लेना, ठीक है। क्या पता आप सभी को वहाँ पर प्रॉपर टाइम टेबल भी ये वाला देखने को मिल जाए बच्चों, ठीक है, क्योंकि ये तो आप सभी के सेंटर से बच्चों आया है फोटो, मैं आपको बता देता हूँ। बाकी जो रिजर्व डे है उनकी टाइमिंग आप सभी की यहाँ पर है कि रिपोर्टिंग कब होने वाली है, gate closing time, biometric time और आपका जो इंस्ट्रक्शंस रीडिंग टाइम और एग्जाम टाइम और प्लस में जो एक्स्ट्रा मिलने वाली है एडिशनल तीस मिनट पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट वालों के लिए।
ठीक है बच्चों, तो आप सभी जरूर से एक बार चेक कर लेना कि आपका एग्जाम सेंटर तो चेंज नहीं हो गया है। बाकी मैं आपको टाइमिंग बता देता हूँ, जरा ध्यान से सुनना। ये जिनका भी एग्जामिनेशन चार को और पाँच को है ना, उनके लिए इंपॉर्टेंट है बच्चों। मैं आपको बता दूँ, candidate reporting time, reporting time आप सभी का मॉर्निंग स्लॉट का जो है ना वो होने वाला है सेवन से, ठीक है, seven P M reporting time है। और आप सभी का बच्चों गेट क्लोजिंग टाइम है साढ़े सात बजे, ठीक है, आपको आधे घंटे का टाइम मिलेगा। ये तो पहले भी था बच्चों, ठीक है। वेरिफिकेशन एंड बायोमेट्रिक आप सभी का टाइम जो है ना वो नब्बे मिनट बच्चों आप सभी को वेरिफिकेशन और बायोमेट्रिक टाइम में सात से आप सभी के साढ़े आठ बजे तक होने वाला है, यानी कि साढ़े सात से साढ़े आठ ये आप सभी को बायोमेट्रिक का टाइमिंग है। उसके बाद रीडिंग इंस्ट्रक्शंस में आप सभी को कंप्यूटर पर बैठने के बाद पंद्रह मिनट मिलने वाली है। नेक्स्ट आप सभी का बच्चों एग्जाम जो टाइम है वो नब्बे मिनट लाइव एग्जाम का होने वाला है और एक्स्ट्रा में तीस मिनट किनको मिलने वाली है, ये बच्चों उनको मिलने वाली है जो P sorry P W D, P W D physical handicap जो है बच्चों, ठीक है। बात कर लेते हैं आप सभी का, ये साढ़े आठ से बच्चों आपका टाइम स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। एग्जाम टाइम आप सभी का साढ़े आठ से स्टार्ट हो गया बच्चों, कब तक चलेगा, आठ पैंतालीस तक चलने वाला है, ठीक है। ये रीडिंग इंस्ट्रक्शन है सॉरी। और आठ पैंतालीस से दस पंद्रह तक आप सभी का क्या होगा बच्चों, एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। सभी बच्चे को क्लियर है, I hope so clear है बच्चों, ठीक है। तो ये बच्चों आप सभी का थोड़ा सा टाइम इंक्रीज हुआ है, कितना, पंद्रह मिनट के आसपास आप सभी का टाइमिंग बच्चों इंक्रीज हो चुकी है। जिन बच्चों का आज दस बजे छुटा है उनका कल को दस पंद्रह पे छुटने वाला है एग्जामिनेशन, ठीक है। ये आप सभी का बच्चों टाइमिंग है पांच तारीख वालों की भी और चार तारीख वालों की भी। स्टार्टिंग टाइम ये है साढ़े आठ से आप सभी का आठ पैंतालीस से दस पंद्रह पर आप सभी का एग्जामिनेशन छूटेगा, पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा गई है यहाँ पर। सेकंड शिफ्ट वालों का बच्चों आप सभी का रिपोर्टिंग टाइम है ग्यारह पैंतालीस, ठीक है। बारह पंद्रह पर आप सभी को बच्चों ये गेट क्लोजिंग है, आधे घंटे का टाइम आपको मिल रहा है। ग्यारह पंद्रह से आप सभी का एक पंद्रह तक बच्चों आप सभी के ये बायोमेट्रिक का टाइम पीरियड है। एक पंद्रह से एक तीस तक आप सभी को बच्चों क्या है, इंस्ट्रक्शंस पढ़ने का टाइम पीरियड है। और डेढ़ बजे से आप सभी का तीन बजे तक बच्चों क्या होने वाला है, एग्जाम टाइम है, ठीक है। ये आप सभी का तीन बजे तक का बच्चों होने वाला है पूरा शेड्यूल। सभी बच्चे ध्यान से सुन लेना, ठीक है बच्चों। चलिए, और एक्स्ट्रा में टाइम मिलने वाला है किनको, जो P W B, P W B D candidate है। उसके बाद सॉरी, उसके बाद बच्चों आप सभी का नेक्स्ट जो है ना ये वाला है इवनिंग स्लॉट का। इवनिंग स्लॉट का भी आपके सामने है, जरा चेक कर लेना। चार बजे आपको एंटर टाइम है, ठीक है। साढ़े चार बजे गेट क्लोजिंग टाइम है और चार से आपका पाँच तीस तक बच्चों आपको क्या करना है, ये इंस्ट्रक्शन सॉरी वो आप सभी का बायोमेट्रिक टाइम पीरियड है। पाँच तीस से पाँच ये बच्चों पैंतालीस तक का आपका इंस्ट्रक्शंस पढ़ने हैं और पाँच पैंतालीस से सात पंद्रह तक आप सभी का बच्चों क्या होने वाला है, एग्जाम होगा। तो ये आधे घंटे बच्चों यहाँ पर लेट हो गया, ठीक है। मोस्टली आपका आधे घंटे तीस से प-, चालीस मिनट आपका लेट हो चुका है एग्जामिनेशन। तो ये पूरा शेड्यूल बच्चों आप सभी के सामने है कल के एग्जामिनेशन का। सात पंद्रह पे तो आप छूट रहे हैं बच्चों, ठंड का टाइम पीरियड है, तो बच्चों अपने आप को कैरी करके रखना अच्छे तरीके से। सभी को बताना चाहता हूं मैं, जो भी बच्चे निकल चुके हैं बेस्ट ऑफ लक है उनको, पेपर का लेवल हार्ड नहीं आ रहा है, ठीक है। अब एक चीज़ बच्चों की काफ़ी कमेंट आ रही है कि सर जीके हार्ड आ रही है, काफ़ी बच्चों की कमेंट आ रही है सर जीके हार्ड आ रही है। बच्चों जीके में जरा ध्यान से सुनना, जो भी आप सभी का बच्चों करंट का पार्ट है ना, ठीक है, कि 2016 के करंट का क्वेश्चन आया है, कुछ एक दो क्वेश्चन आज 2016 के करंट को देखने को मिले हैं, तो उनको तो बच्चों आप नहीं सभी बच्चों छोड़ के आएँगे, ठीक है, लगा के तुक्का तो सब मारेंगे, लेकिन जरूरी नहीं है सभी का सही हो। ये बच्चों आपका जनरल क्वेश्चन है जो आप सभी को एक परेशान करने वाला क्वेश्चन था, ठीक है। बाकी ऐसे बच्चों क्वेश्चन एक दो एक दो आप सभी के हर शिफ्ट में आ रहे हैं, और बाकी जो 20 क्वेश्चन आ रहे हैं ना वो आप सभी के एक मॉडरेट लेवल के हैं, ठीक है। उसके बाद यदि हम बात कर लेते हैं 20 में भी बच्चों 5 क्वेश्चन को आप हटाएँ तो 15 क्वेश्चन आप सभी के इजी टू मॉडरेट लेवल के हैं, जिन्हें आप सभी कर सकते हैं। तो फाइट बच्चों के इन पर होगी, केवल 7 से 8 क्वेश्चन पर फाइट होने वाली है, सिलेक्शन वाली फाइट, ठीक है। बाकी तो आप सभी करके आ जाएँगे, बाकी जिन बच्चों ने एग्जाम दिया है उनको पता होगा। तो उम्मीद है बच्चों सभी बच्चे शाम को 7 बजे लाइव एनालिसिस में जुड़ जाना। मिलते हैं शाम को 7 बजे। और टाइम शेड्यूल बच्चों ये आप सभी का मैं टेलीग्राम पर सेंड कर दूँगा, सभी बच्चे Download कर लेना। और एक बार बच्चों आप सभी अपनी ऑफिशियल साइट पर जाकर रजिस्टर कर कर चेक कर लेना बच्चों कि आपका एग्जाम सेंटर तो चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। मैं ज़रूरी अपडेट इसीलिए दे रहा हूँ ताकि बच्चों आपको पता चल जाए, किसी का एग्जाम सेंटर चेंज हुआ हो तो उनको पता चल जाएगा बच्चों, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। सेशन को बस शेयर कर देना, और बच्चों जो भी बच्चे नए हैं चैनल पर विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब कर लेना आप सभी रेगुलर क्लासेस के लिए, रेगुलर अपडेट्स के लिए और अपनी तैयारी को मजबूत करने के लिए, ठीक है।